दोस्तों, Dormancy का पीरियड चल रहा है और वो भी January का मंथ चल रहा है, तो कटिंग लगाना थोड़ा सा मुश्किल है, वो भी परमानेंट प्लांट्स की, क्योंकि वो डोरमेंट है। लेकिन फिर भी जिनसे कटिंग नहीं लगती वो लोग भी बड़ी आसानी से कटिंग लगा सकते हैं पानी में। तो आज की वीडियो में हम लगाएंगे ढेर सारे indoor plants की कटिंग, वो भी पानी में, और आपको रिजल्ट्स भी दिखाऊंगी। अगर हम मिट्टी में कटिंग लगाते हैं January में तो कई बार वो उसी में पड़ी पड़ी सड़ भी जाती हैं, क्योंकि कई बार बारिश भी हो जाती है January में और कटिंग हमारी ख़राब हो जाती है। लेकिन पानी में हम उनको जो है अंदर भी रख सकते हैं, बस ब्राइट लाइट आनी चाहिए। January में हमारी cuttings अच्छे से ग्रो हो जाएंगी और जैसे ही फरवरी में अच्छा सा मौसम आएगा आप इन्हें रिपोर्ट कर सकते हैं। cuttings लगाने के लिए हमें ट्रांसपेरेंट जार चाहिए, लेकिन हम कोई खर्चा भी नहीं करना चाहते, तो मेरे घर में जो भी हाजमोला की, कोई कॉफ़ी की, कोई भी जार वगैरह पड़े थे जैम के, तो आप ले लें और गर्म पानी में उन्हें थोड़ी देर डिप करें, आराम से इनके ये स्टिकर्स निकल जाएंगे और एकदम क्लीन हो जाएंगी। तो मैंने भी काफ़ी सारी कलेक्ट कर ली हैं। या फिर आप इस तरह की प्लास्टिक की बॉटल को हाफ कट करके भी cuttings लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम ले लेते हैं अपनी कुछ indoor plants की कटिंग। तो ये सबसे पहले मैं ले रही हूँ एल्बो सिंगोनियम। तो इसमें इस तरह से हर नोड एरिया पर सिंगोनियम की तरह ही रूट्स होती हैं, तो यहाँ से आप इसको कट कर लें। कई जगह पे इसके नोड एरिया पे, हर नोड एरिया पे ही रूट होती हैं, तो कहीं से भी आप कट कर सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ से कट करके एक ब्रांच ले ली है। देखिए यहाँ पे रूट्स भी दिख रही हैं और जो पार्ट मैंने कट किया था वहाँ पर मैं फंजीसाइड लगा रही हूँ, क्योंकि वहाँ से एक थोड़ा सा दूध या पदार्थ भी निकलता है। अगला ये खूबसूरत सा पौधा है फिलोडेंड्रॉन बर्ल मार्क्स, तो इसकी भी मैं कटिंग ले रही हूँ। बहुत आसान है इसको उगाना। तो जब मैंने ये ऑनलाइन लिया था तो इसमें दो ही लीफ थी और अब काफ़ी बुशी भी हो गया है। तो मैं इसकी एक छोटी सी कटिंग ले लूँगी, बाकी मैं इसी में ग्रो होने दूँगी। गर्मियाँ आते ही ये बहुत अच्छी तरीके से ग्रो होगा और अभी भी इसमें हल्की हल्की ग्रोथ है। तो देख देख ही सकते हैं आप, यहाँ पे इसके नोड एरिया है, रूट्स भी हैं और नई नई ग्रोथ इसमें अब भी बहुत अच्छे से हो रही है। तो यहाँ से मैं एक कटिंग ले लूँगी इसकी। बहुत ही आसानी से ये पानी में ग्रो हो जाएगा और आपके पास एक फ्री का प्लांट बन जाएगा। तो ये इसकी भी मैंने एक कटिंग ले ली है और इस पर भी मैंने फंजीसाइड पाउडर लगा दिया है जहाँ से मैंने कट किया था। नेक्स्ट है, ये भी एक फिलोडेंड्रॉन की वैरायटी है। तो इसमें से नीचे से भी कुछ बेबीज़ निकल रहे हैं और आप देख सकते हैं इसकी भी रूट्स, ये रेड कलर की इसकी रूट्स हैं। तो यहाँ से मैं नहीं काटूंगी, मैं ये जो बेबीज़ हैं इसी में से एक मैंने ले लिया है और वो जो बेबीज़ है उसमें देखिए रूट्स भी हैं, नोड एरिया भी है। इसके बाद सिंडेप्सिस की कुछ एक कटिंग मैं ले लूँगी, तो यहाँ से इसका भी मैं नोड एरिया से ले लूँगी। तो बहुत आसान है जिनके नोड एरिया होते हैं उनको पानी में उगाना। और ये है वॉन्डरिंग जू, तो बहुत ही खूबसूरती से ये चल रही है January में भी। तो इसकी भी मैं कुछ cuttings ले लूँगी, चार पांच कटिंग ले लेंगे। तो ये भी पानी में बहुत अच्छे से चलती है, तो इसको भी मैंने ले लिया है।
नेक्स्ट है ये पिंक स्प्लैश, नहीं नहीं पिंक परफेक्शन, तो इसकी भी मैंने कटिंग ले ली है और आप ले सकते हैं। ये चाइनीज़ वॉयलेट है, इसकी भी कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाएगी। देखिए अब इसमें फूल भी खिलने वाले हैं। आप ये मार्बल क्वीन भी ले सकते हैं, इरेंथमम की cuttings ले सकते हैं। तो मैंने भी कुछ ले ली हैं इरेंथमम की cuttings, ये भी बहुत आसानी से चल जाएंगी पानी में, बहुत अच्छे से इनमें रूट्स बनती हैं। इसके अलावा आप ऑक्सीकार्डिमम ले सकते हैं। तो कई बार ऐसा होता है ना कि हमें कहीं से कोई कटिंग मिल जाती है, तो अभी Dormancy पीरियड चल रहा है तो हम उसको कैसे उगाएं, तो फटाफट पानी में डाल दो, आपकी कटिंग सेफ रहेगी। आप फेब्रवरी आएगा तब तक उसमें रूटिंग भी स्टार्ट हो जाएगी और आप उसे फिर उसके बाद रिपोर्ट कर सकते हैं। तो मैंने ऐसे कई बार किया है। तो आप इस तरह से देखिए, मैं ड्रेसिना की भी एक कटिंग ले लेती हूँ। तो इसको कट करने में आप बिल्कुल भी ना हिचकिचाएँ, इसमें जो है फिर से नई ग्रोथ आ जाएगी जैसे ही फेब्रवरी आएगा। वैसे ग्रोथ इसमें अभी भी हो रही है, तो ये मैंने काट लिया है, बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा था, कलर भी बड़े अच्छे आ रखे हैं। देखिए साइड से भी मैंने कुछ टाइम पहले काटा था तो दो ब्रांचेज नई निकली हैं साइड से, तो इससे प्लांट और भी बुशी होगा। तो काटने से कभी भी ना घबराएं। तो इसकी मैंने साइड की पत्तियां काट ली हैं। तो cuttings लगाने के लिए पहले हमने ट्रांसपेरेंट जार का जुगाड़ किया, अब कुछ और जुगाड़ करते हैं। तो इनमें मैंने जो है ऑनलाइन कुछ प्लांट्स मंगाए थे, तो इनमें लग कर आए थे, या फिर ये आप ले सकते हैं, बहुत ही सस्ते मिलते हैं, लेकिन ये मैंने रख लिए थे। और ये जो बॉटल्स में हैं देखिए एकदम फिट आ रहे हैं, तो इन्हीं में मैं कटिंग लगाऊंगी। और इसका फ़ायदा क्या होगा, आप कहेंगे कि ये क्यों लगा रहे हैं, तो देखिए इसको हम इस तरह निकाल सकते हैं, पानी को चेंज कर सकते हैं, नया पानी भर के इसको हम वापस लगा देंगे तो हमारी रूट्स भी डिस्टर्ब नहीं होंगी और हमें आसानी भी रहेगी। तो चलिए इस बॉटल में हम पानी भर लेते हैं और फिर हम लगाएंगे अपनी cuttings. तो पानी भर लिया है, अब देखिए इसमें कटिंग लगाएंगे। अब हमारे सामने एक और समस्या है कि अब ये कटिंग इसमें रुकेगी कैसे, ये तो गिर के जाएगी। तो इसको हमें थोड़ा सा वेट देना है। अब इसमें फंसाएंगे तो भी ये ख़राब हो जाएगी। तो इसके लिए आप ये डेकोरेटिव मार्बल के कुछ ये इस तरह पत्थर आते हैं, या फिर आप leca balls में लगा सकते हैं। तो ये मैंने इसमें लगा दिया। तो इस तरह से देखिए हम इसको निकाल लेंगे जब हमें पानी चेंज करना होगा, और पानी को फेंक के हम नया पानी भर के इसको वापस लगा देंगे। तो है ना बढ़िया जुगाड़। पानी में cuttings लगाने के लिए हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, यानी कि पानी को हमने, सबसे पहला पॉइंट है, पानी को हमने हर हफ्ते चेंज कर देना है। गर्मियों में तीन चार दिन में, लेकिन अब सर्दियां हैं तो आप एक हफ्ते में भी चेंज कर सकते हैं। अभी हाजमोला की बॉटल है तो इसमें भी मैंने कुछ cuttings लगा दी हैं। तो देखिए इसमें तो ऐसे ही लगा दी हैं।
और ये है सिंडेप्सिस और ये पिंक परफेक्शन की कटिंग लगा दी है, लेकिन ये कुछ फिट नहीं बैठ रही है तो अब हम करेंगे अपना नेक्स्ट जुगाड़। तो देखिए इस तरह से जो है ये गिर गिर के जा रही है। तो इसके लिए फिर से मैं एक ये मेरे पास जो छोटी वाली एक इस तरह के, वैसे ये इसी काम में आती हैं कि जब हमें पानी में कटिंग लगानी होती है। तो इसको मैंने नीचे से काट लिया है और ये दो कटिंग मैं इकट्ठा लगा रही हूँ। अब ये इसमें बिल्कुल फिट आ रही है तो अब ये गिरेगी नहीं और बहुत आसानी से जो है हम इसको भी चेंज कर सकते हैं पानी को। तो ये भी इसमें लग गई है कटिंग्स हमारी। इसके अलावा अब हम लगाते हैं, देखिए ये बहुत बड़ा जार है तो इसके लिए फिर हम तीसरा जुगाड़ एक प्लास्टिक की बॉटल को मैंने इस तरह कट कर लिया है और इसमें जो है मैं लगाऊंगी ड्रेसिना की कटिंग, क्योंकि वो काफ़ी लंबी भी है। तो इसको लगाने से ये फ़ायदा होगा कि देखिए ये इस तरह से स्टैंड रहेगी, यानी खड़ी रहेगी, वरना ये गिर जाएगी तो फिर हमारी cuttings जो है अच्छे से ग्रो नहीं होंगी, बार बार गिरेंगी तो। तो देखिए इसमें भी पानी भर के इसका भी जो है नीचे जो नोड एरिया है ये पानी में डिप है और इसको भी हम बड़ी आसानी से पानी चेंज कर सकते हैं। तो ये कटिंग भी हमारी लग गई है। इसके बाद ये एक छोटा सा और जार है, लेकिन इसका मुंह काफ़ी चौड़ा है, तो इसके लिए ये स्पाइडर प्लांट की कटिंग मैंने लगा दी है, जो कि बहुत अच्छे से इसमें फिट बैठ गई है। तो इसके बाद जो है अब हमने ग्लास को भी नहीं छोड़ा, तो ये मेरे पास एक ग्लास पड़ा था वेस्ट, एक ही बचा हुआ था, बाकी सब टूट चुके थे, तो इनको भी हम कटिंग लगाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए अब इसमें तो ये गिर के जा रहा है, बिल्कुल गिर रहा है, तो इसके लिए मैंने एक ये स्टिक या फिर कोई भी आप डंडी ले सकते हैं, इसको इस तरह से हमने इसमें फंसा दिया है और ये कटिंग भी मेरी लग गई है। इसको भी बस मैं इस तरह से उठाऊंगी, पानी चेंज करूंगी और वापस इसमें रख दूंगी, तो बहुत आसान हो जाएगा हमारे लिए। तो देखिए ये भी हमारी लग गई है। तो यहाँ पर लगी है मेरी सारी ही cuttings, कुछ मैंने अभी ग्रो की हैं और कुछ दस दिन हो चुके हैं और कुछ छः महीने से पानी में ही ग्रो हो रही हैं। तो पानी में भी आप cuttings लगाकर काफ़ी लंबे समय तक रख सकते हैं और एक बहुत ही खूबसूरत indoor garden क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन पानी में एक लिमिटेड ग्रोथ होती है, तो cuttings लगाने के लिए पानी में बेटर है। और एक छोटा सा अगर आपके पास आप मिट्टी का झंझट नहीं लेना चाहते और घर के अंदर प्लांट्स लगाना चाहते हैं तो आप पानी में लगा सकते हैं। और कई बार क्या होता है ना कि हमें बहुत सारी कहीं से cuttings मिल जाती हैं, कुछ फ्रेंड के घर से या नर्सरी से, तो हम उनका क्या करें, या फिर हम कटिंग काटते रहते हैं अपने प्लांट्स को बुशी बनाने के लिए, तो आप इस तरह से पानी में लगाकर एक खूबसूरत indoor garden आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह चेन प्लांट की भी कटिंग लगी है। यहाँ पर ये नियॉन कलर की एक मुझे कटिंग लग, मिल गई थी ऑक्सीकार्डिमम की, वो मैंने लगाई है, स्पाइडर प्लांट की लगाई है, ये तो अभी तीन दिन पहले ही लगाई है। और जो नीचे से थोड़ी सी एक्स्ट्रा वाइट वाइट आपको दिख रही है ना, तो वो अभी तीन दिन में ही ग्रो हुई है, तो बहुत आसानी से इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है। और ये नियॉन वाली मुझे कहीं से एक कटिंग मिली थी, तो अगर आप पानी चेंज नहीं करेंगे तो देखिए इस तरह से जो है फंगस भी लग सकती है। तो पानी आपको हर हफ्ते चेंज करते रहना पड़ेगा। ये इस पानी को मुझे चेंज करना है क्योंकि इसको एक हफ़्ता हो गया, थोड़ा येलो हो गया है, तो इस स्टेज पर आप चेंज कर दें। लेकिन रूट्स देखें आप इसमें बहुत अच्छी तरीके से बन गई हैं। और ये कटिंग में मुझे मिल गई थी एक, वैसे तो मेरे पास है आ, ये फिलोडेंड्रॉन ब्राज़ील, लेकिन नर्सरी में मुझे एक कटिंग मिल गई और वो मैंने ग्रो कर दी। तो देखिए इसमें नई नई ग्रोथ आ रही है और रूट्स देखिए तो इसकी रूटिंग भी शायद स्टार्ट हो गई है। बहुत छोटी सी आपको रूट्स नज़र आएंगी। और देखिए इसका यही फ़ायदा है, देखिए इस तरह का एक और जुगाड़ है, बॉटल में नीचे मैंने छेद करके इस तरह से बना रखा है कि इसको उठाएंगे, पानी जो है सारा ड्रेन आउट हो जाएगा और चेंज करेंगे और वापस रख देंगे। तो रूट्स आप देख रहे हैं ये वाइट वाइट, तो इसकी रूट्स भी बनना स्टार्ट हो गई हैं। इसके अलावा मैंने आ, कटिंग लगाई थी, ये आ, एक तो लकी बैम्बू है और ये पर्पल वाली स्वीट पोटैटो है। तो स्वीट पोटैटो की एक हफ़्ते में ही कटिंग लग गई है और इसमें बहुत अच्छे तरीके से रूट्स भी बन गई हैं। और ये लकी बैम्बू को तो आप पानी में लगा ही सकते हैं, तो इसमें भी अच्छी रूट्स है। और देखिए इसमें नई नई शूट्स भी निकल रही है। तो मैंने एक ही कटिंग लगाई थी, बाकी मेरी मिट्टी में लगी हुई है। ये मैंने कुछ पेंडनस के बेबी प्लांट्स थे उनकी कटिंग लगाई है। ये पान का प्लांट है, तो देखिए इसमें भी बहुत अच्छे से रूट्स बनी हुई हैं। हालांकि ये डोरमेंट हो जाता है लेकिन पानी में ये सेफ़ रहेगा और जैसे ही अच्छा मौसम आएगा मैं इसको फेब्रवरी में रिपोर्ट कर दूंगी। तो ये मैंने स्नेक प्लांट की भी कुछ cuttings, एक ही कटिंग लगाई थी और देखिए कितनी बढ़िया इसमें रूट्स बनी हुई हैं और नए नए इसमें जो है बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं। इसके अलावा जो है ये है एल्यूमिनियम प्लांट। तो ये प्लांट मैंने पहले भी मंगाया था लेकिन मेरा ख़राब हो गया और इस बार भी बस ये ख़राब होने ही वाला था, तो मैंने इसकी दो कटिंग काट कर जो है पानी में लगा दी और देखिए हल्की हल्की सी इसमें रूट्स बन चुकी हैं और बहुत ही प्यारे प्यारे कोमल से पत्ते भी आ रहे हैं। तो रूट्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये प्लांट मेरा बच गया पानी में लगाने की वजह से। तो देखिए दो प्लांट बन गए एक प्लांट से ही। तो कुछ कटिंग मैंने यहाँ पे पानी में लगा दी थी और इसका जो मदर प्लांट है जो मैंने ऑनलाइन लिया था तो वो यहाँ मिट्टी में लगा हुआ है और फिर कटिंग करने के बाद उसमें भी नई नई जो है ब्रांचेस आ गई। इस तरह से मेरे पास दो प्लांट बन गए और मेरा प्लांट बच भी गया। और ये cuttings तो छः छः महीने से लगी हुई हैं, गर्मियों में मैंने लगाई थी और देखिए रूट्स कितनी बढ़िया इसमें बनी हुई हैं। ये है एग्लोनिमा और बहुत अच्छे से चल रहा है, नई नई ग्रोथ भी इसमें आ रही है। तो पानी में जो है आप कटिंग छः महीने या साल भर तक भी रख सकते हैं, फिर उसको आप मिट्टी में ट्रांसफ़र कर सकते हैं क्योंकि उसकी रूट्स काफ़ी बढ़ जाती हैं। तो देखिए ये जो सिंगोनियम का प्लांट है ना, अब इसको तो मैं ट्रांसफ़र ही नहीं कर पाऊँगी क्योंकि मैं इसको भूल ही गई इसमें लगा के और ये काफ़ी टाइम से लगा हुआ है। और इसकी रूट्स आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा हो गई हैं, अब तो ये इस बॉटल में से निकल भी नहीं रहा है। तो टाइम टाइम पे आप चेक करते रहें अगर आपको मिट्टी में लगाना है, लेकिन मुझे इन बॉटल्स में ही लगाना है तो इसी में एक ग्रो होते रहेंगे। और यही हाल हुआ, ये जो मैंने नियॉन मनी प्लांट लगाया था ना, इसमें भी काफ़ी रूट्स बन चुकी हैं।
और ये भी अब निकलने को तैयार नहीं है, लेकिन इस बॉटल में ही ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। तो ये थे मेरे कुछ प्लांट्स जो कि मैंने पानी में ग्रो किए हुए हैं। ये चेन प्लांट है, इसमें भी अच्छी रूट्स बनी हुई।
ये भी एक खूबसूरत वैरायटी है फिलोडेंड्रॉन की, फिलोडेंड्रॉन लिटिल फिल। तो बहुत ही खूबसूरत इसके पत्ते होते हैं। तो इसकी भी मैंने कटिंग लगाई थी और काफ़ी अच्छे से इसकी भी कटिंग लग गई है, ग्रोथ अच्छी है, रूट्स भी आ गई हैं। तो फिलोडेंड्रॉन की तो कोई भी वैरायटी आप लगा सकते हैं, मनी प्लांट्स की लगा सकते हैं या कोई भी कटिंग आप पानी में ग्रो करके देख सकते हैं। तो 90 परसेंट कटिंग पानी में ग्रो हो जाती है। तो इसके अलावा इसके अलावा ये ग्रीन सिंगोनियम भी काफ़ी टाइम से इस पॉट में लगा हुआ है और काफ़ी लश ग्रीन है और बहुत अच्छे से चल रहा है। तो इस तरह आप भी पानी में बहुत सारी cuttings लगा सकते हैं और उनको काफ़ी टाइम तक रख भी सकते हैं। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी इसे प्लीज़ ज़रूर करें। और ये कटिंग है, ये एक एग्लोनिमा है, एग्लोनिमा हार्लेक्विन शायद यही नाम है इसका, और बहुत खूबसूरती से इसमें चल रही है। तो मुझे लगा कहीं ये ख़राब ना हो जाए, अभी कुछ टाइम पहले मैंने ली थी तो मैंने इसे पानी में लगा दिया और पानी में बहुत अच्छी ग्रोथ है। अब स्प्रिंग सीज़न आएगा 15 फरवरी के बाद मैं इसकी रिपोर्टिंग कर दूंगी। पानी में cuttings इसलिए आसानी से ग्रो हो जाती हैं क्योंकि पानी में भी काफ़ी सारे मिनरल्स होते हैं जो प्लांट्स को जो मिलते रहते हैं, और हफ्ते में एक बार उसका पानी ज़रूर चेंज करें ताकि वो सड़ने ना पाए। चलिए मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, happy gardening and keep gardening.